कि हैं आज हम के जे नॉलेज हब के यूच ट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है आज हम भारत के छित्रफल के दिश्टी से तेश्वे बरे राज मनिपूर के बारे में अध्यान करेंगे तो अध्यान के पहले जो है हम कंप्यूटर महोदय से कहेंगे कि कंप्यूटर महोदय आप मनिपूर के मांचित्र को यहाँ प्रस्तूत करें मनी ये स्टुडेंट जो है मनी पूर का मानचित्र है आप अपने वीडियो को पॉस्ट करें और इसे देखें आपने देख लिया होगा अब कम्प्यूटर महोदे से मैं कहूंगा कि मनी पूर के जो राज किये प्रतीक हैं उसको जो है यहां पर प्रसूत करने की किरपा करें यह रहा मनी पूर का राज किये चिन्य एवां प्रतीक और मोहन आप वीडियो को पॉस्ट करें और मनी पूर के राज किये प्रतीकों को और वहां के राज किये चिन्य को देखें हलो स्टुडे तो अभी हमने हम लोगों ने मनी पूर के मानचित्र को देखा और मनी पूर के राज किये प्रतीक को देखा मनिपूर के राज किये मोहन को देखा तो अब हम देखते हैं मनिपूर से सम्मंधित कुछ महत्पुन जानकारियां जो आपको प्रिक्षा में जितने भी परतियोगी प्रिक्षाएं होती है या राज अस्तर की हो या केंद्री अस्तर की हो उसमें आपके लिए ये बहुत ही लावकारी है तो सबसे पहले हम मनिपूर के कुछ इतिहास के बारे में आपको बतला देते हैं मनिपूर का इतिहास अतीप राचीन काल से है महाभारत काल में आपको पता होगा कि अर्जुन की पत्मी जो थी चित्रांगदा उनका मैके जो था मनिपूर में ही था और जुन ने मनिपूर इसकी अस्थापना होई थी 21 जन्वरी 1972 को जब मनिपूर के चवहद्दी पर हम विचार करते हैं तो पाते हैं कि इसके उत्तर में नागा लायल है मनिपूर के पूरब में म्यान मार है मनिपूर के दक्षिन में मीजोरम है और पस्षिम में असम और मीजोरम है असम और मीजोरम मनिपूर एक अस्थल रुद्ध प्रदेश है यानि इसके आज पास कोई समुद्र नहीं है मनिपूर में जो जंगल का प्रतिस्थ है वह 66-3 परसेंट है और अगर छेत्रफल में देखा जाया तो मनिपूर में मनिपूर के कुल छेत्रफल में 17,448 किलो मेटर स्क्वाय जंगल है मनिपूर का अक्षांस ये विस्तार 30 डिग्री 83 मिनट उत्री अक्षांस से 25 डिग्री 68 मिनट उत्री अक्षांस के बीच है देशांतर ये विस्तार को जब देखते हैं तो पता चलता है कि मनिपूर 93 डिग्री 3 मिनट पुर्वी देशांतर से 94 डिग्री 78 मिनट पुर्वी देशांतर के बीच अवस्थित है मनिपूर का च्छेत्रफल 22,327 किलो मिटर है किलो मिटर स्क्वाइर है च्छेत्रफल की दिश्टी से मनिपूर भारत में 23 पोजीशन का राज्य है और भारत के कुल च्छेत्रफल में इसकी हिस्सेदारी जो है 0.68 परसेंट है इसका नामकरन 21 जन्वरी उन्हें 172 को किया लिया यहां की प्रमुखन दिया हैं बराक लनाई लनाई बराक लनाई शेक्मई यू नदी इमफाल नदी चकपी इत्यादी यहां की प्रमुखन दियां है मनिपूर की सबसे लंबी नदी का नाम है बराक मनिपूर के प्रमुख प्रवत जो है मनिपूर की पहारियां है इमाम लोई चिंग प्रवत नोन गामी चिंग नोन गामी चिंग प्रवत यह मनिपूर के प्रमुख प्रवत है और मनिपूर की सबसे उंची चोटी का नाम है कोब्रू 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 जिसकी उंचाई जो है पचीश सो बासट मिटर है तो स्टुडेंट आज हम लोगों ने मनिपूर से सम्मंधित कुछ महत्पूर्न जानकारियों को देखा आप वीडियो को पॉस्ट करें इसे नोट करें हाँ तो देखते हैं मनिपूर से सम्मंधित जो अगली जानकारी है उसको देखते हैं मनिपूर में जो वन का प्रतिसत है वह 67.63 परसेंट है वन का जो च्छित्रफल है वह 17.418 किलोमीटर स्क्वाइर है मनिपूर की जनसंख्या जो है वह 25,70,000 25,70,390 है जनसंख्या की दिश्टी से मनिपूर का जो भारत में स्थान है वह 23 वा है और भारत के कुल जनसंख्या में इसकी हिस्सेदारी जो है 0.21 परसेंट है मनिपूर का जनसंख्या घनत जो है वह 130 बेक्ति प्रति किलोमीटर स्क्वाइर है साक्षर्टा दर जो है 79.85 परसेंट है 89.85 परतिसत और यहां पर जो लिंगा अनुपात है वह है 992 इस्तिरियों की संख्या है पुर्सो की संख्या एक हजार है मनिपूर में परमंदल के बारे में कोई जिक्र नहीं है लेकिन मनिपूर में 16 जीले है मनिपूर में अनुमंदलों के बारे में भी कोई जानकारी नहीं है लेकिन मनिपूर में अनुमंदल जो है मनिपूर में अनुमंदलों की संख्या 37 है और परखंडों की संख्या जो है 38 है यहां पर पंचायत है मनिपूर में पंचायत है पंचायत एक सो एक सक पंचायत है मनिपूर में नगर पालिका जो है वह अठारा है और नगर निगम एक है और वह भी नगर निगम कहा है सिलॉंग में सिलॉंग मनिपूर पिधान सवा में सदस्यों की कुल संख्या जो है साथ है और लोग सवा के लिए यहां से दो सदस्य निर्वाचित किये जाते है मनिपूर में पंचायत लागू है पंचायती राज कुछ छेत्रों में लागू है तो वहां 171 जिन छेत्रों में पंचायती राज लागू है वहां के एक सो एक सट वहां पर एक सो एक सट ग्राम पंचायतों के स्थापना की गई है वन का प्रतिसाथ सरसर दसमलों चोथीन परसेंट जो छेत्रफल बनता है 17,418 किलोमेटर इस्पॉर मनिपूर की जन संक्या 25,70,390 बेखती है और भारत में यह अस्थान रखता है 23 पोजीशन का भारत के कुल छेत्रफल में जन संक्या के कुल हिस्सेदारी जो है मनिपूर की 0.2 एक परसेंट है इसका जन संक्या घनत तो 130 वेक्ति प्रति किलोमेटर स्क्वाइर है और यहां के लोग लगवग 80 परसेंट लोग साक्षर है यहां 992 इस्तिरियों की संक्या और पुरसों की संक्या 1000 आहां परमंदलों के वारे में कहीं कोई जिक्र नहीं है लेकिन जीलों की संक्या 16 अनमंडग 37 प्रखंड 38 नगर निगम एक है जो सिलॉंग में अस्थापित है नगर पाली का 18 विदान सभा सदस्यों की संख्या साथ है और लोग सभा सदस्यों की संख्या जो है यहां से दो सदस्यों कि लिए चुने जाते हैं पुर्वी मनिपूर से और स्टमी मनिपूर से तो आप इसको पाहुँच करके वीदियो को पाहुच करके इससे नोट करें अब हम लोग आगे चलते हैं मनिपूर के बारे में आगे जानकारी मत्पुन जानकारी हाँ तो इस्टुडेंट अरं थाटिन तो नंबर कोस्टन को देखते हैं यह मनिपूर से संबंदिज जो है प्रस्न है मनिपूर से राजसभा के कितने सदस्य चुने जाते हैं तो मनिपूर से राजसभा के लिए एक सदस्य चुने जाते हैं मनिपूर के राजपाल है स्रीमती नेजमा हेपतुल्ला नेजमा हेपतुल्ला मनिपूर के परतमान में मुख मंत्री है इन बिरेंसीन इन वी रेइन शिंग है है स्टुडे है हमने मनिपूर राज के नगर पालिका के बारे में नगर निगम के बारे में गलती से सिलॉंग उत्तव दे दिया था मनिपूर में जो नगर निगम है उसका नाम है इंफाल नगर निगम एक है एक और कहां है इंफाल में मनिपूर बिधान सवा के अध्यक्ष है खेम चंद सिंह वाई खेम चंद सिंह वाई खेम चंद शिंग मनिपूर उच्च नियाले की अस्थापना 25 मार्च 213 को हुई थी मार्च 2013 मनिपूर उच्च नियाले का मुख्याले इंफाल में है और इस उच्च नियाले में नियाधिसों की कुल संख्या चार है जिसमें एक जो है मुख नियाधिस और तिन अनियाधिस है मनिपूर उच्च नियाले के बरतमान में जो मुख नियाधिस है उनका नाम है राम लिंगम सुधाकर मनिपूर के प्रसासनी विधाई और नियाई के राजधानी जो है इंफाल है बतला एड्मिस्टेटिव कैपिटल भी इंफाल है लेजिसलेटिव कैपिटल भी इंफाल है और जियोडीसियरी कैपिटल भी जियोडीसियल कैपिटल भी इंफाल है मनिपूर की आधिकारिक भासा मनिपूरी है इस अम्विधान की आटवीस अनुसुची में सामिल है और आज की भासा भी मनिपूरी है मनिपूर का राज की पसुचु है वह संगाई है मैंने आपको संगाई का जो छित्र है उसको पहले ही दिखाया है राज की पक्षी जो है नोन गई है मनिपूर का राज की प्फूल जो है सिरोई लिली है लिली मने कुमोद नहीं होता है लिली और मनिपूर का राज की प्रिक्ष जो है उनिंग थोऊ है उनिंग थोऊ मनिपूर का राज की प्फल जो है अनानास है पाइनेपल अस्टुडेंट आप मनिपूर से समंधित और तालिस प्रसनों तक हम लोग पहुँचे हैं हम और आप अब इसके आगे वाले प्रसन को हम लोग देखते हैं इसको देखने के पहले जो है आप वीडियो को पोस करें और इसे नोट करें मनिपूर का राज के नित जो है मनिपूरी है मनिपूरी यहां का सबसे बड़ा नगर जो है इंफाल है जो मनिपूर की राधानी है मनिपूर में राष्टिय राधमार्क की लंबाई जो है 969 किलो मिटर है मनिपूर में रेल लाइन की लंबाई 111 किलो मिटर है और मैं कम्पूर में और से आगरा करूंगा कि आप यहां पर मनिपूर के राज की चिन को प्रस्थूत करें तो student यह है मनिपूर का राज की चिन यह है तो student अगर मनिपूर के संबन्द में जो महत्पन जानकारिया मेरे पास जितनी छमता थी और प्रिक्षा में जिस तरह के प्रस्ण पूछे जाते हैं प्रतियोगी प्रिक्षाओं में उसके आधार पर मैंने जो प्रस्ण तयार किया है अगर आपको मनिपूर से समंदिज जानकारी का यह वीडियो अच्छा लगे तो आप इसे लाइक करें, सेर करें, शवस्क्राइब करें और इस वीडियो के डिस्किप्शन में मैंने मेघाले राज का लिंक दिया है अगर मेघाले राज की जानकारी आपको लेनी है, तो वीडियो के डिस्किप्शन में दिये गए लिंक के आधार पर आप मेघाले राज की जानकारी भी प्राप्च कर सकते है तो अगले वीडियो का आप इंतजार किजिए धन्यवाद